दोस्तों, आप अक्सर सुनते हैं कि वायरल चल रहा है, या आप कभी किसी के मुंह से सुना होगा कि वायरल हो गया था मुझे। दोस्तों, आखिर आपने कभी सोचा ये वायरल होता क्या है? तो जो वायरल होता है यह एक वायरस से होने वाली एक डिजीज़ है, जिसको कि हम आम भाषा में फ्लू भी बोलते हैं, इसके अलावा वायरल भी बोलते हैं या इन्फ्लुएंजा भी बोलते हैं। यह एक इन्फ्लुएंजा वायरस की वजह से होने वाली एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है, जो कि अक्सर जब कभी भी वेदर चेंज होता है उस समय, या जब बारिश ज़्यादा होती है उस समय में यह जो प्रॉब्लम होती है, या सर्दियाँ आती है या जाती है उस समय आपको थोड़ा सा ज़्यादा परेशान करती है। दोस्तों, ये जो वायरल होता है उस वायरल के अंदर कुछ कॉमन सिम्टम होते हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं। लाइक अगर हम एक इन जनरल इंट्रोडक्शन में बात करें तो जैसे कि आपको जुकाम रहेगा, आपको नाक से पानी, छींके आना, बदन दर्द होना, बुखार आना, ये सब चीज़ें जो होती है, ये सिम्टम होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं इस तरह की कंडीशन में। हो सकता है कुछ लोगों को खांसी भी हो, सांस लेने में दिक्कत भी आए। ये कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स होती है जो कि वायरस में या वायरल में आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, यह जो वायरस होते हैं यह अपने आप को अपग्रेड करते रहते हैं समय के साथ साथ। कई दफ़ा जो वायरस होता है यह कई दफ़ा आपके लिए कई बड़ी परेशानी का कारण भी बन सकता है, जैसे कि आपने कोविड में देखा था, जो कि एक वायरस से होने वाली डिजीज़ है। दोस्तों, जो वायरल होता है उस वायरल के अंदर आपकी इम्यूनिटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी है तो आपको वायरल जो होता है वो ज़्यादा प्रभावित नहीं करता है। अगर आपकी इम्यूनिटी वीक है तो आपको इसमें ज़्यादा परेशानी हो सकती है। और यूजुअली यह जो वायरल के जो सिम्टम होते हैं, यह सिम्टम करीब करीब 6-7 दिन के अंदर वो धीरे धीरे चले जाते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो जो है वो काफ़ी खास है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आखिर जो वायरल होते हैं या ये इन्फ्लुएंजा जो होता है इसके क्या लक्षण होते हैं, ऐसे कौन कौन से कारण होते हैं जिसकी वजह से ये वायरल से हम ग्रसित होते हैं। इसके साथ साथ ही होम्योपैथी में कौन कौन सी ऐसी मेडिसिन होती है जो कि बिना साइड इफ़ेक्ट्स के आपको इस तरह की जो समस्या है उसे दूर करने में आपकी हेल्प करती है। दोस्तों, मैं जोधपुर से doctor Kuldeep Jangid, homeopathy consultant, एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel में स्वागत करता हूँ। वायरल एक से दूसरे में फैलने वाली डिजीज़ होती है, बहुत ही कंटाजियस डिजीज़ होती है। यानी जब कभी भी आप खांसते हैं, जब कभी भी आप छींकते हैं, या आप इवन आप अगर मान लीजिए किसी को वायरल हो रखा है, अगर वो बोलते भी हैं तो उनकी जो बोलने पर या छींकने पर, खांसने पर जो ड्रॉपलेट्स आती है उनके मुंह से, नाक से जो निकलती है, वो जो ड्रॉपलेट्स होती है उसके अंदर जब ये वायरस होते हैं, ये वायरस जब हेल्दी पर्सन के कॉन्टेक्ट में आते हैं तो उनको भी यह प्रभावित कर देते हैं। अगर आपकी इम्यूनिटी वीक है, आपकी इम्यूनिटी का इसमें जैसा मैंने बताया था बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर आपकी इम्यूनिटी वीक है तो आपको ये बहुत जल्दी प्रभावित करेगा और आपको करीब करीब एक दिन से लेकर 3 से 4 दिन के अंदर अंदर आपको इसके सिम्टम आना शुरू हो जाते हैं, और जो कि करीब करीब 7-8 दिन तक आपको परेशान करते हैं। अगर आपकी इम्यूनिटी वीक नहीं है, आपकी इम्यूनिटी अच्छी है, तो हो सकता है आपको आप पर इस बीमारी का असर ना हो। दोस्तों, इसके अलावा जो यह वायरल होता है, यह वायरल आपको जैसे कि मैंने बताया था छींकने से, खांसने से, उनके कॉन्टेक्ट में आने से आपको ये फैल सकता है। इसके अलावा जब कभी भी आप मान लीजिए आपने कोई इन्फेक्टेड पर्सन है, जब उन्होंने छींका था या खांसा था तो उनके आसपास सराउंडिंग जो चीज़ें होती है उस पर जब गिरती हैं, टेबल पर गिरती हैं, कुर्सी पर गिरती हैं, या जो दरवाज़ों के हैंडल होते हैं उसके ऊपर वो हाथ लगाते हैं तो उससे आप अगर छूते हैं और उसके बाद आपके हाथ जब आपके फेस पर आप लगाते हैं या आपके नाक पर या आप मुंह पे आप लगाते हैं तो उससे आपको भी इसका इन्फेक्शन होने का खतरा होता है। इस तरह से जो ऑब्जेक्ट्स से ये इनडायरेक्टली आपको प्रभावित कर सकती है। दोस्तों यह इसके कुछ एक इसका जो बड़ा कारण होता है वो फैलने का होता है। दोस्तों यह जो वायरल होता है यह यूजुअली तो आपको 7-8 दिन के अंदर आप इसे धीरे धीरे रिकवर हो जाते हैं, लेकिन कभी कभी रेयरली ऐसा भी देखने को मिलता है कि आपके लिए कई दफ़ा आपको परेशानी का कारण भी बन सकता है, आपको निमोनिया हो सकता है, आपको आपके ब्रोंकाइटिस हो सकता है और आपको कई दफ़ा इसमें बहुत ज़्यादा लंबे समय तक भी आपको परेशानी उठानी पड़ सकती है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आखिर जो वायरल है उस वायरल के कौन कौन से ऐसे लक्षण हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों ये जो वायरल होता है यह वायरल में कुछ कॉमन सिम्टम हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको बॉडी एक रहेगा, आपको बदन दर्द रहेगा, आपको उसके अलावा आपके माइल्स या मसल्स में आपको पेन रहेगा, आपको बहुत ज़्यादा सुस्ती, बहुत ज़्यादा आलस रहेगा। इसके अलावा आपको फीवरिश फील होता है, आपको बहुत ज़्यादा बुखार महसूस होगा, कई दफ़ा आपको बहुत हाई ग्रेड टेम्परेचर आपका रह सकता है, आपको बहुत तेज़ी से बुखार आता है, आपको सर्दी लग के भी बुखार आ सकता है। इसके अलावा आपको रनिंग नोज यानी आपके नाक से पानी बहना, आपको छींके आना, आपके गले में आपको इरिटेशन हो सकता है, आपको गले में आपको दर्द महसूस हो सकता है, आपको हो सकता है आपको कुछ खाने में पीने में आपको निगलने में आपको परेशानी आए। इसके अलावा आपको सूखी खांसी आ सकती है, आपको जब आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो आपको बलगम भी बन सकता है। इसके साथ साथ ही आपको कभी कभी आपके सर में दर्द हो सकता है, आपको बच्चों में भी कई दफ़ा ऐसा देखने को मिलता है कि बच्चों में अक्सर उनको पेट दर्द की, उल्टी जी दौरे की या उनको डायरिया की भी उनको शिकायत हो सकती है। दोस्तों यह इसके कुछ कॉमन सिम्टम्स होते हैं जो कि आप देखने को मिल सकते हैं अगर आपको वायरल हो गया है तो। दोस्तों वायरल जो होता है उसका वैसे तो ये किसी को भी प्रभावित कर सकता है, पुरुषों को, महिलाओं को, बच्चों को, बुजुर्गों को, लेकिन जिन लोगों को थोड़ी सी इम्यूनिटी वीक होती है, खासकर बच्चों में और हमारे बुजुर्ग होते हैं उनमें, गर्भवती महिलाओं में, या जिनको ऑलरेडी कोई डिजीज़ है, कोई पुरानी बीमारी से वो ग्रसित हैं, उन लोगों को थोड़ा सा यह जो वायरल होता है उसका वायरल का खतरा जो होता है वो ज़्यादा होता है और उसमें उनको थोड़ा सा परेशानी ज़्यादा उठानी पड़ती है। दोस्तों यह तो बात होगी इसके लक्षण की, इसके कारण की। अब हम बात करते हैं कि इसकी रोकथाम की, कि आपको इसको किस तरह से आप इसको रोक सकते हैं या आपको कौन कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों एक तो सबसे पहले आपको जब कभी भी आप बाहर जाते हैं तो अपने बाहर जाते समय आप एक तो भीड़ भड़क्के से बचें, अपने आप को भीड़ भड़क्के वाले एरिया जो एरिया होता है उसमें आप नहीं जाएँ, थोड़ा सा अच्छा रहेगा। आप अपने जब कभी भी आपको लगता है कि भीड़ भड़क्के वाले एरिया में जाना पड़ रहा है तो चेहरे पे मास्क लगाए रखें, आप मास्क से अच्छे से नाक और मुंह को ढक के चलें आप। इसके अलावा जब कभी आप बाहर जाते हैं तो हैंड सैनिटाइज़र का यूज़ करें। बाहर से जब आप घर आते हैं तो आप अपने सैनिटाइज़र यूज़ करें। इसके अलावा आप साबुन से हाथ धोएं अच्छे से। इसके साथ साथ ही आप अपने चेहरे को बार बार नहीं छुएं, चेहरे को, नाक को, आपके मुंह को आप बार बार नहीं छुएं तो आपके लिए अच्छा रहता है। इसके अलावा जब कभी भी आप खांसते हैं या छींकते हैं तो आप अपने रुमाल से, टिश्यू पेपर से अपने नाक और मुंह को अच्छे से ढक लें, या अपनी जो कोनी होती है कोनी से इस तरह से आप उसमें कवर करके फिर आप छींकें या खांसें। दोस्तों इससे क्या होता है कि यह जो डिजीज़ होती है आगे नहीं फैलेगी। दोस्तों इस तरह से इन कुछ बातों का ध्यान रख के आप इस बीमारी को फैलने से आप रोक सकते हैं, बचा सकते हैं और अपने आप को और अपने परिवार की सुरक्षा जो है वो आप कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट पार्ट की कि होम्योपैथी इसमें आपको किस तरह से हेल्प कर सकती है, कैसे मदद कर सकती है। दोस्तों इस तरह की जो वायरल डिजीज़ होती है उससे बचाने के लिए होम्योपैथी काफ़ी हेल्पफुल होती है। होम्योपैथी में इस तरह की समस्या को दूर करने में काफ़ी हेल्प मिलती है, काफ़ी अच्छी अच्छी मेडिसिन होती है जिससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट होते हैं, बिना किसी साइड इफेक्ट्स को आपको इस तरह की समस्या दूर करने में मदद करती है। होम्योपैथी में कुछ मेडिसिन है जिसकी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। उसमें जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है आर्सेनिक एल्बम 30। आर्सेनिक एल्बम 30 इसके खास दवा एक स्पेसिफिक दवा है। दोस्तों आर्सेनिक एल्बम 30 को एज ए प्रिवेंटिव भी काम में लिया जाता है, इसके साथ साथ इसके ट्रीटमेंट में भी इसको काम में लिया जाता है। एज ए ट्रीटमेंट अगर हम बात करें तो 3-3 बूंद एलर्जी पर दिन में 3 बार मैं अपने पेशेंट्स को देता हूँ, जब कभी भी उनको इस तरह से इन्फ्लुएंजा या उनको वायरल या फ्लू की शिकायत होती है। तो इसके साथ में जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है बैप्टीसिया 30। अगर एपिडेमिक चल रहा है, अगर आप देखते हैं कि वायरल का सीजन चल रहा है, हर तरफ वायरल ही वायरल है, ऐसी जो कंडीशन होती है वहाँ पर बैप्टीसिया 30 बहुत अच्छा काम करती है। और उस कंडीशन में आपको सीवियर बॉडी एक रहता है, आपको उसके साथ साथ आपको फीवर आ सकता है और आपको जो कॉमन कोल्ड वाले सिम्टम होते हैं जो देखने को मिलते हैं। तो ऐसी कंडीशन में बैप्टीसिया 30 अच्छा काम करती है। इसको लेने का तरीका होता है 3-3 बूंद एलर्जी पर दिन में 3 बार। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है जेलसीमियम 30। अगर अर्ली स्टेज है, ऐसी जो कंडीशन है जिसमें कॉमन कोल्ड के सिम्टम आ रहे हैं, तो वहाँ पर जेलसीमियम 30 अच्छा काम करती है। इसको लेने का तरीका होता है 3-3 बूंद एलर्जी पर दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर और शाम। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है रस्टॉक्स 30। अगर बहुत ज़्यादा बॉडी एक है, आपको उसके साथ साथ खांसी आ रही है, बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है, ऐसी जो कंडीशन होती है वहाँ पर रस्टॉक्स 30 अच्छा काम करती है। इसको लेने का तरीका है 3-3 बूंद एलर्जी पर दिन में 3 बार। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है यूपेटोरियम 30। यूपेटोरियम 30 भी इसकी एक खास दवा, एक विशेष दवा है जो कि अक्सर मैं अपने पेशेंट्स को देता हूँ। इसमें आपको काफ़ी बॉडी एक रहता है, बदन दर्द रहता है, आपको उसके साथ साथ छींकें आती है, फीवरिश फील करते हैं आप, और ऐसी जो कंडीशन होती है वहाँ पर यूपेटोरियम 30 लेने से काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, काफ़ी राहत मिलती है। और इसको लेने का तरीका होता है 3-3 बूंद एलर्जी पर दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर और शाम। दोस्तों ये ऐसी कुछ खास दवाइयाँ हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिन होती है जो कि आपके सिम्टम को ध्यान में रखते हुए दी जाती है, तो और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। क्योंकि वायरल में और भी कई तरह के सिम्टम्स होते हैं जो कि देखने को मिलते हैं। हो सकता है आपको पेट में दर्द हो, हो सकता है आपको नौशिया वॉमिटिंग हो रही हो, डायरिया हो रहा हो, तो ऐसे जो सिम्टम होते हैं उसके साथ साथ में और भी कुछ मेडिसिन होती है जो कि आपको दी जा सकती है आपके सिम्टम के अकॉर्डिंग। इसलिए दोस्तों जब कभी भी आपको इस तरह की समस्या आए, हमेशा अपने नज़दीकी होम्योपैथी डॉक्टर से संपर्क करें और उसके अकॉर्डिंग मेडिसिन लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की आपको पसंद आई और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जैसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। जय हिंद।